मंगलवार का दिन हनुमान जी की पूजा का सर्वश्रेष्ठ दिन माना जाता है। पवन पुत्र हनुमान को प्रसन्न करने के लिए उनके भक्त हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तो कोई सुंदरकांड का पाठ करते हैं। हनुमान जी के पंचमुखी रूप के बारे में आपने सुना होगा, वह पंचमुखी रूप वाली तस्वीर भी देखी होगी। पर क्या आप जानते हैं hanumaan ji ke 11 mukh Avatar के बारे में? क्यों लेना पड़ा भगवान हनुमान जी को 11 मुख का अवतार? आइए जानते हैं इसके बारे में। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर और लाइक ज़रूर करिएगा। प्राचीन काल में kalkarmukh नाम का एक राक्षस था। इस राक्षस ने ब्रह्मा जी की कठोर तपस्या की थी। उसी तपस्या से प्रसन्न होकर ब्रह्मा जी उनके सामने प्रकट हुए और उस राक्षस से वरदान मांगने को कहा। कालकार ने ब्रह्मा जी से अमरता का वरदान मांगा, परंतु ब्रह्मा जी यह वरदान नहीं दे सकते थे तो कोई दूसरा वरदान मांगने को कहा। दैत्य kalkarmukh ने कहा कि जो भी मेरे जन्म तिथि पर 11 रूप धारण कर सके वही मुझे मार सकता है। ब्रह्मा जी तथास्तु कहकर चले जाते हैं। ब्रह्मा जी से वरदान पाकर उसने देवताओं पर आतंक मचाना शुरू कर दिया, समस्त देवों को पराजित कर दिया। तब सभी देवता भगवान विष्णु की शरण में गए और विष्णु जी से सहायता मांगी। तब विष्णु जी ने कहा कि मैं तो पहले ही श्री राम के रूप में पृथ्वी पर मौजूद हूँ, तो मैं कैसे सहायता कर पाऊंगा। आप सब श्री राम जी के पास सहायता के लिए जाएं। विष्णु जी की आज्ञा पाकर सभी देवता प्रभु श्री राम की शरण में पहुंचे और उन्हें सब बताया। सब कुछ जानने के बाद प्रभु श्री राम ने कहा कि ऐसी विकट स्थिति में संकट मोचन महाबली हनुमान जी हमारी मदद कर सकते हैं। हनुमान जी को बुलाया गया और सारी विपदा बताई गई और उस राक्षस से बचने की प्रार्थना की। प्रभु श्री राम की आज्ञा पाकर हनुमान जी ने उस राक्षस की जन्मतिथि के दिन 11 मुखी रूप धारण किया। यह खबर जब kalkarmukh राक्षस तक पहुंची तो कालकार क्रोध से जलने लगा और अपनी समस्त सेना को लेकर हनुमान जी से युद्ध करने के लिए पहुंच गया। युद्ध के दौरान हनुमान जी ने सेना को नष्ट कर दिया और फिर राक्षस kalkarmukh का वध किया। इस प्रकार हनुमान जी विजय हुए।